बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, ये है कोकन की एक स्वीट डिश जिसे भकोरचा या भानोरा भी कहते हैं। कॉमन लैंग्वेज में हम इसको देसी कोकोनट पैनकेक भी कह सकते हैं। ये इतने सुपर सॉफ्ट और टेस्टी बने हैं कि नहीं खाने वाला भी खाता ही जाएगा। सुबह सुबह का वक्त हो और ये गरम गरम भानोरा खाने मिल जाए तो क्या बात है। और इसकी जाली आप देख सकते हैं, इससे आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि कितने जूसी सॉफ्ट है। ये रेसिपी से बनाएंगे तो ना ड्राई बनेंगे और ना गले में अटकेंगे। इसे बनाने के लिए हमने लिया है half kilogram रवा। साथ ही ऐड किया है एक मीडियम साइज के नारियल की चून। टू अंडे शामिल किए, एक चौथाई टीस्पून हल्दी, half teaspoon नमक, वन teaspoon Elaichi powder और वन teaspoon ही यीस्ट। गर्मी का मौसम हो तो यीस्ट सिर्फ half teaspoon ही ऐड करे। ये इंस्टेंट ड्राई यीस्ट है, इसे प्रूफिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट ही यूज़ किया जाता है। हमने बेक किंग ब्रांड का यीस्ट यूज़ किया है। हमने ये अमेज़ोन से बाई किया है। मिक्सिंग करें। अब ऐड करें 250 मिलीलीटर्स दूध, यानी एक ग्लास दूध है ये। ग्लास बिल्कुल ऊपर तक भरा हुआ नहीं है, हल्का सा खाली है। और उसी ग्लास से वन एंड half glass पानी ऐड करें। Ingredients की लिस्ट डिस्क्रिप्शन में चेक करें। Sugar हमने 350 ग्राम्स यूज़ की है और ये बिल्कुल परफेक्ट है, ना ज़्यादा मीठे ना फीके। सबको अच्छी तरह मिक्स करें और कवर करके कम से कम सात से आठ घंटे के लिए फर्मेंट होने रख दे। कम से कम सात से आठ घंटे रखना है। ठंडी के मौसम में ज़्यादा भी रखा जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि इसमें शुगर ऐड की हुई है तो ये खट्टा नहीं होता। अब बारिश का मौसम है और ये हमारे बैटर को 10 घंटे हो गए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बैटर बना है। रवा बहुत ही अच्छी तरह फूल गया है। इसके बबल्स देखकर ही आप समझ गए होंगे कि भानोरा कितना सॉफ्ट और फूला फूला बनेगा।
आज हम आपको pan और कढ़ाई दोनों में बना के बताएंगे। pan या कढ़ाई जो भी ले, हैवी बॉटम का ले। pan में थोड़ा ऑयल ऐड करें और जितने मोटे या पतले बनाने हो उतना बैटर ऐड करें। बिल्कुल स्लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट्स कवर करके cook करे। दूसरी साइड पर हमने कढ़ाई रखी है। इसमें हम थोड़े छोटे साइज के बना रहे हैं। दोनों गैस पर बनाने से ध्यान रखना आसान होता है और काम भी जल्दी हो जाता है। 8 से 10 minutes में चेक करें। देखिए ये कढ़ाई वाला हो गया है। अब चाहे तो इसको पलट भी सकते हैं या ऐसे भी निकाल सकते हैं। देखें, pan वाला भी cook हो गया है। कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। ये बड़े साइज का है इसलिए हम इसे इस तरह प्लेट में पलट देंगे ताकि ये टूटे नहीं। गरम गरम में ये सॉफ्ट होने की वजह से टूट जाते हैं। रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और रेसिपी को शेयर करके हमें सपोर्ट करें। ये भी दोनों साइड से क्रिस्पी हो गया है। ये टोटल आठ भानोरे रेडी हुए हैं। इन्हें आप फ्रिज में टू से थ्री दिन भी स्टोर कर सकते हैं। जब खाना हो थोड़ा सा घी लगा के गरम करें या बस ऐसे ही pan में गरम करके खाए। बहुत ही टेस्टी और जूसी सॉफ्ट बने हैं ये। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैर।